राधे राधे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल KanchanDailyLifestyle के एक और नए व्लॉग में। और आज का व्लॉग बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, बहुत ही ज़्यादा सुंदर व्लॉग है, क्योंकि आज है छठी पूजन लड्डू गोपाल का, शनिवार का दिन है और आज हम लोग लड्डू गोपाल का छठी पूजन करने वाले हैं। तो अभी वक्त हो रहा है शाम के साढ़े चार बज रहे हैं और मैं नहा धोकर यहाँ पे लड्डू गोपाल के लिए भोग तैयार कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने सेवइयाँ चढ़ाई हैं, किचन को एक बार अच्छे से पूरा शुद्ध किया, उसके बाद सेवइये के लिए दूध मैंने बैठाया था, उसके बाद सेवइयों को घी में फ्राई करके यहाँ पे निकाल लिया है। और अब मैं सेवइयों को दूध में डालने वाली हूँ, क्योंकि आपने देखा ही दूध उबल गया है और सेवइयाँ काफ़ी गर्म थी ना, तो धीरे-धीरे करके डालते हैं, वरना दूध जो है बाहर आने लगता है। तो मैंने आधी सेवइयाँ अभी डाली हैं, आधी अभी मैंने प्लेट में ही रखी है, क्योंकि दूध काफ़ी ज़्यादा था और मुझे अंदाज़ ही नहीं मिल रहा था कि मुझे कितना दूध डालना चाहिए, मतलब कितने दूध में कितनी सेवइयों को डालना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे इतनी अभी बची हुई हैं और दूध की कंसिस्टेंसी आप देख ही रहे हो, पतली सी है अभी, मतलब अभी इसमें सेवइयाँ मैं डाल सकती हूँ। तो मैंने बाकी जो आधी सेवइयाँ रखी थी ना मेरी, वो भी मैंने डाल दिया है। बहुत ज़्यादा खाना बनाने की तो आदत है नहीं, तो थोड़ा-थोड़ा खाना का अंदाज़ रहता है मुझे, बहुत ज़्यादा जिस दिन रहता है तो धीरे-धीरे अपने अनुसार वो काम आगे बढ़ाती हूँ मैं। तो मैंने पूरा ही सेवई ऐड कर दिया है दूध में। यह मेरी सेवई बनेगी और अभी मैं स्टार्ट करूँगी सब्जी बनाने की तरफ। आज का खाना शुद्ध, मतलब बिना लहसुन प्याज का खाना आज का रहेगा। तो यहाँ पे मैं सब्जी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और ये देखिए फ़ोरन में मैंने क्या-क्या लिया है। सबसे पहले ये करी पत्ते हैं, फिर चार लंबे टुकड़ों में कटी हुई हरी मिर्च, राई और ये एक तेज़ पत्ता। साइड में मैंने चार बड़े-बड़े टमाटर साइज़ के काटे हुए हैं टुकड़ों में। और सबसे पहले मैं फ़ोरन को डाल दूंगी कढ़ाई में। कढ़ाई का जो तेल था ना काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया था, तो जैसे ही मैंने फ़ोरन डाला बहुत ज़्यादा तेज़ी से और ज़ोर से एकदम चटकने लगा। मैंने उसको ढक्कन लगा दिया क्योंकि छींटे काफ़ी बाहर आ रहे थे, तो मैंने ढक्कन से उसको ढक दिया। तो जब ये नॉर्मल हो गया, चटकना कम हो गया, तो मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है।
हमारे यहाँ छठी पूजन हमेशा रात में ही होती है, शाम के टाइम में, मतलब कहीं-कहीं दिन में भी की जाती है, लेकिन हमारे यहाँ शाम के टाइम में होती है। तो हम लोग लड्डू गोपाल का भी छठी पूजन हम लोग शाम के टाइम ही करते हैं। और इसीलिए जो भी खाना हमारे छठियार में बनाया जाता है, छठियार यानी छठी पूजन को ही हम लोग छठियार कहते हैं। बच्चे के जन्म के छठवें दिन जो पूजा की जाती है ना, उसको छठियार कहा जाता है। तो उस दिन ना बहुत तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं, मतलब कढ़ी, वड़े, चावल, पूड़ी, सब्जी, मतलब सब कुछ, हर तरह का खाना उस दिन बनाया जाता है। तो हमसे भी जितना हो सके हमने आज तैयार करने की कोशिश की है। मैं यहाँ नीचे सब्जी सेवई बनाऊंगी, ऊपर काजल भी बना रही है कढ़ी चावल। चावल तो मैं नीचे से धोकर ही अभी लेकर जाऊंगी ऊपर। उसने कढ़ी और वड़े बना लिए हैं, उसका रेडी हो गया है। मेरा ही खाना थोड़ा अभी लेट से बन रहा है। तो देखिए मेरी टमाटर जो है वो गल गए हैं और मैं यहाँ पे ये आलू तोड़ के रखी हुई हूँ। आलू इतने ज़्यादा गर्म थे ना दोस्तों, मेरे हाथों से सहन नहीं हो पाता है बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें। मेरी स्किन थोड़ी सेंसिटिव है, इसको तोड़ने में काफ़ी परेशानी हो रही थी मुझे, लेकिन फिर भी जैसे तैसे मैंने तोड़ा और इसको ऐड किया है। टमाटर गल जाने के बाद मैंने मसालों के साथ ऐड कर दिया है। और ये सब्ज़ी ना काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। और आज तो मतलब भगवान का आशीर्वाद रहता है, हर प्रसाद में स्वाद अपने आप ही बढ़ जाता है। हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो भगवान का आशीर्वाद रहता है, वो खाने में स्वाद बहुत ही बढ़िया सा आ जाता है। देखिए मेरी सब्ज़ी जो है एकदम रेडी हो गई है, मतलब एक उबाल आएगा ना तो मैं इसको अब उतार दूँगी। और जो मेरी सेवई है वो भी लगभग रेडी हो चुकी है। तो जब तक ये दोनों थोड़े अभी मैंने चढ़े हुए हैं आँच पे, तब तक मैंने चावल को धो के कुकर में रख दिया है। और अब धीरे धीरे इनको सबको ना मैं ऊपर लेके जाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने पानी डाला, कुकर को बंद करके मैं साइड में हटा दूँगी। बस एक काम अभी बचा हुआ है, सेवई में मुझे अभी जो सेवइयों की जो खीर बनती है उसमें मुझे अभी इलायची पाउडर ऐड करना है, तो बस वही काम मेरा अभी बाकी है।
तो दोस्तों फाइनली मेरी जो खीर है वो रेडी हो चुकी है। सारे चीज़ों को मैंने धीरे धीरे ऊपर पहुंचा दिया था बनाने के बाद। नीचे का किचन वगैरह साफ़ करने के बाद, सारे बर्तन वगैरह धोने के बाद मैं ऊपर चली आई थी, क्योंकि अब वक्त हो गया था लड्डू गोपाल जी को नहलाने का। उनको मैंने अच्छी तरह से चंदन से पहले मालिश की, उसके बाद जो चंदन पाउडर आता है उससे मैंने मालिश की थी। चंदन पाउडर से मालिश करने से ना लड्डू गोपाल की जो प्रतिमा होती है वो बहुत ही चमक आ जाती है उसमें। कभी-कभी क्या होता है, नहलाते नहलाते ना काली पड़ने लगती है प्रतिमा, तो चंदन पाउडर से आप मालिश करके नहलाइए तो प्रतिमा चमक जाती है। तो मैं अक्सर ही जब भी नहलाती हूँ उनको चंदन से मालिश करने के बाद ही नहलाती हूँ। और लड्डू गोपाल को चंदन की मालिश बहुत ज़्यादा पसंद है, चंदन का तिलक उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ तीनों जन बैठे हुए हैं, नह-, नहाने के लिए तैयार हैं। तो चलिए नहलाना हो गया है। और ये है मेरे लड्डू गोपाल की ड्रेस येलो कलर की। और पिछले बार जब उनका ब-, जन्म हुआ था मैंने ऑरेंज कलर का पहनाया था, आज येलो कलर की ड्रेस है। तो यहाँ पे देखिए आधा श्रृंगार हो चुका है, आधा से ज़्यादा इनका श्रृंगार हो चुका है। अब मुझे इनको ना, उम, क्या करना है, वो जो, उम, क्या काजल लगाते हैं ना, ताकि नज़र ना लगे बच्चे को, छठिहार के दिन ना नया काजल लगाया जाता है। तो मैंने बस वही अब लगाने वाली हूँ। तीनों लड्डू गोपाल को मैंने का आँखों में काजल लगाया, फिर कान के पीछे भी लगाया ताकि मेरे लड्डू गोपाल को नज़र ना लगे। तो देखिए कितनी सुंदर लग रहे हैं, एकदम दूल्हे राजा की तरह बन, एकदम बन ठन के एकदम तैयार हो गए हैं। लड्डू गोपाल का श्रृंगार जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अब बारी है उनके मंडप को थोड़ा फूलों से सजाने की। दीप मैंने पहले ही प्रज-, प्रज्वलित कर दिया था, उनको, अ, श्रृंगार वगैरह उन दीप जलाने के बाद ही मैंने शुरू किया था। अब बारी है बस फूलों से जो ये चौकी है उसको अच्छी तरह से मैं सजा दूंगी। जब फूलों से सजाना कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद अब वक्त हो गया है उनको भोग लगाने की। तो देखिए ये है सारा भोग लड्डू गोपाल का। इसमें बस एक चीज़ हमने मिस कर दिया था, पापड़ तल के नहीं रखे थे। पापड़ मैं नया खरीद के लेके आई थी कि पापड़ भी रहेंगे थाली में, लेकिन दिमाग से ही निकल गया, किसी को भी याद नहीं आया कि, अ, पापड़ भी इसमें रखना है। अब कढ़ी चावल हो, वड़े हो, साथ में पापड़ तो अच्छा लगता ही है, तो बस वो चीज़ हमने मिस कर दी है। बाकी सारी चीज़ें थी थाली में और हमने तुलसी के पत्ते डाल के भोग लगाया। और जब भी हम लड्डू गोपाल का श्रृंगार करें तो उनके साथ ही उनके जो गोद में उनके पास एक तुलसी का पत्ता ज़रूर रखना चाहिए। यहाँ पे शालिग्राम भी विराजमान है, तो उनके ऊपर भी तुलसी पत्ता हम लोगों ने रख दिया था, साथ ही फूल भी रख दिए थे। और अच्छा, ये चीज़ जो यहाँ पे हुआ ना, मुझे बड़ा ही आश्चर्यचकित लगा कि फूल को जैसे ऐसे लग रहा था कि शालिग्राम खुद से ही वो पीछे कर रहे हैं कि मेरे आस आगे मत रखो, पीछे रखो। हो सके तो आप दोबारा उस चीज़ को देखिएगा। उस समय मुझे बड़ा ही आश्चर्य हुआ था कि कैसे अपने आप से मतलब एकदम धीरे धीरे फूल जो है पीछे की तरफ जा रहा था। भोग की थाली तैयार हो चुकी है। पहले हम लोगों ने धूप बत्ती दिखाई, उसके बाद उनको भोग लगाया जाएगा लड्डू गोपाल को।
रखे वाला कोई बाबा। अच्छा गोल बाबा ना।
आनंद भयो जय कन्हैया लाल के, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की।
हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की।
Laddu Gopal ki chhathi पूजन बिल्कुल अच्छे से संपन्न हुई। हमने उनको झूला भी झुलाया। झूला झुलाने के साथ ही छठी पूजा संपन्न हो चुकी है। उसके बाद हम लोग छोटे-छोटे बच्चों को खाना खिलाते हैं। तो छोटे-छोटे बच्चे हमारे घर में ही हैं, आ, कहीं ढूंढने के लिए नहीं जाना पड़ता है। तो सभी बच्चों को हम लोग खान भोजन करवाते हैं। जैसे नवरात्रि में नौ कन्याओं को हम लोग भोजन करवाते हैं, बिल्कुल वैसे ही मेरा दिल करता है कि लड्डू गोपाल भी बाल स्वरूप हैं, तो वैसे ही छोटे बच्चों को भी भोजन कराना अच्छा लगता है मुझे। तो मैं इनको भोजन करवाती हूँ। तो सबसे पहले हमने उनके चरण धोए और मैंने अपने दुपट्टे से वो चरण काजल धोती जा रही थी, मैंने पोछा, फिर तिलक लगाया। उसके बाद उनको भोजन परोसा जाएगा। जो भी हमने भोग बनाया था लड्डू गोपाल के लिए, वो सारा खाना बच्चों को हम लोग खिलाएंगे। और सच मानिए इतना पसंद आया था उनको ना कि मतलब बहुत ही दिल से उन्होंने खाया था और सब तारीफ़ भी कर रहे थे। दक्षिणा देकर उनसे आशीर्वाद लेकर उनको विदा करते हैं। है तो अपने घर के बच्चे ही, लेकिन राधे राधे कहलवा के ही उनको हम लोग कहते हैं कि आप लोग खाना संपन्न करो अपना।
बड़का कान्हा जी के तो दी।
बच्चों को खाना खिलाना हो तो आसान नहीं होता है, वो काफ़ी परेशान करते हैं, झगड़ा करते हैं, एक दूसरे को टीज़ कर रहे थे, एक दूसरे की प्लेटें छीन रहे थे, मतलब कुछ ना कुछ वो कर रहे थे। तो ऐसे करते हुए उन्होंने खाना बड़े मज़े से खाया, पसंद आया उनको। और बच्चों के खाना खा लेने के बाद बड़ों ने भी खाना खाया और इस तरह से आज का पूजा जो है हमारा संपन्न रहा। तो उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग आप सबको भी पसंद आया होगा। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे अगले व्लॉग में। टिल then Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।